Hello everyone, welcome to agriculture Adda247। I am Pratibha Sharma और आज के इस सेशन में आप मेरे साथ करने वाले हो जूलॉजी एंड जेनेटिक्स। अ, अगर मैं cwc की बात करती हूँ, जो आपका एग्ज़ाम है Central Warehousing Corporation का, उसमें जो मैं सब्जेक्ट्स डील कर रही हूँ वो है सबसे पहले जूलॉजी, तो इसके बारे में मैं आपको कुछ बताऊंगी, एंड then genetics. देखो, जूलॉजी रिलेटेड टू एनिमल्स, ठीक है, और सबसे ज़्यादा अगर आपके सिलेबस की बात करें तो जूलॉजी में सबसे ज़्यादा हमें फोकस करना है इंसेक्ट्स पे, ठीक है, रोडेंट्स पे, एंड, uh, थर्ड थिंग is जो आपके दूसरे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं। इंसेक्ट में भी इंसेक्ट की मॉर्फोलॉजी, इंसेक्ट की टेक्सोनॉमी, उसकी क्लासिफिकेशन, वो सब आपको डील करना है अगर आप cwc की तैयारी कर रहे हैं तो। आज जो है हम इसी सब के बारे में डिस्कस करेंगे। और जेनेटिक्स के भी कुछ पोर्शन हैं जैसे हेरिडिटी, वेरिएशन। अगर आपने अच्छे से सिलेबस को देखा होगा, मैंने भी एक सेशन किया था जहाँ पे मैंने अच्छे से हर एक सिलेबस को, हर एक यूनिट को अच्छे से मेंशन किया था, तो उसमें से हम फोकस करने वाले हैं जूलॉजी वाले यूनिट को, और जो बेसिक एग्रीकल्चर में भी प्लांट प्रोटेक्शन है, जेनेटिक्स है, उस सब का ओवरव्यू आज मैं आपको दूंगी, क्योंकि काफ़ी टाइम हो गया है तो इट्स not, uh, fair कि मैं डायरेक्ट क्वेश्चंस ही आपको करवाऊं, उसके बाद मैं आपसे क्वेश्चंस पूछूंगी। तो सेशन को शुरू करते हैं। सेशन को शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लो, ऐसी अच्छी अच्छी क्लासेस डेली बेसिस पे आपको मिलती रहती है। साथ ही आप adda247 की मोबाइल ऐप को भी इंस्टॉल कर सकते हो। अब इस मोबाइल ऐप का लिंक जो है वो बिल्कुल आपके सामने दिया है, डिस्क्रिप्शन में भी आपको मिल जाएगा। इसमें अगर आप उसको इंस्टॉल करते हो तो आपको कुछ कॉइन्स मिलते हैं, ठीक है। उन कॉइन्स को आप एज अ मनी यूज कर सकते हो हमारे किसी भी बैच में एनरोल करने के लिए और एक्स्ट्रा डिस्काउंट पाने के लिए। कॉइन्स के साथ साथ यहाँ फ्री ऑफ कॉस्ट बहुत सारे फीचर्स मिलते हैं, जैसे जैसे ही आप इसको इंस्टॉल कर लेते हो, कोई भी वैकेंसीज आती हैं, कोई भी जॉब अलर्ट्स आते हैं या कहीं पर भी कोई भी वैकेंसीज आती हैं तो आपको उसका अलर्ट मिल जाएगा। आपको डेली क्विजेज सॉल्व करने को मिलेंगे, अलग-अलग क्वेश्चंस वहाँ पे जो है ऐड होते रहते हैं, तो इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल ज़रूर कर लीजिए। अ, जय हिंद मनोज, जय हिंद। चलो तो शुरू करते हैं हमारे आज का सेशन जो कि cwc के लिए है, और <coughs> शुरुआत करेंगे जेनेटिक्स से। मैं आपको जेनेटिक्स का ओवरव्यू देने वाली हूँ कि जेनेटिक्स में आपको क्या-क्या चीजें कवर करनी है। <coughs> ओके, लेट्स स्टार्ट। जेनेटिक्स का सबसे मेजर चीज है मेंडेलिज्म।
क्या है? मेंडेलिज्म। तो जहां पर भी जेनेटिक्स लिखा है, जेनेटिक्स इज ऑल अबाउट जो मेंडल ने क्या दिया था, लॉज ऑफ इनहेरिटेंस दिए थे। क्या दिए थे मेंडल ने? लॉज ऑफ इनहेरिटेंस, ठीक है। अब ये कितने लॉ थे, पहला क्वेश्चन तो यही बन जाता है। क्वेश्चन नंबर वन कि मेंडल के कितने लॉज थे, मेंडल ने कितने लॉ दिए हेरिडिटी के, इनहेरिटेंस के? तो इट वॉज टू लॉज। कितने लॉज थे आप अपनी नोटबुक पे भी लिख सकते हो। दिस इज काइंड ऑफ एक ओवरव्यू कि आपको जेनेटिक्स में क्या-क्या करना है। मेंडल ने दो लॉ दिए थे, ठीक है, इनहेरिटेंस के। अब वो दो लॉ कौन-कौन से थे वो मैं आपको बताऊंगी, लिख लो। पहला लॉ था law of segregation, law of segregation, इसको हम एक्सप्लेन करेंगे। अगर आपसे कोई पूछेगा कि which of the following is the first law of Mendel, तो it was law of segregation. दूसरी बात है यहां पर, जो दूसरा लॉ है वो है law of independent assortment, independent assortment, independent assortment, ठीक है। ये दो लॉ थे जो मेंडल ने दिए थे। इसके अलावा एक और चीज है जिसका नाम रखा गया लॉ ऑफ डोमिनेंस। अब मेंडल ने तो उसको एज अ लॉ ही दिया था, लेकिन जब क्लासिकल जेनेटिक्स आई तो इसको लॉ ना मानकर एक कॉन्सेप्ट माना गया, ठीक है। जैसे कि डोमिनेंस होती है, इनकम्प्लीट डोमिनेंस होती है, ओवर डोमिनेंस होती है, को डोमिनेंस होती है, तो वैसे ही एक डोमिनेंस होती है, कंप्लीट डोमिनेंस। तो ये डोमिनेंस क्या बन गया, एक कॉन्सेप्ट बन गया, ठीक है। तो मेंडल ने दो ही लॉ दिए थे, ठीक है, आप लिख सकते हो वो दो लॉ कौन से थे, law of segregation and law of independent assortment, ठीक है। लॉ ऑफ डोमिनेंस एक था, लेकिन वो लॉ नहीं है, वो कॉन्सेप्ट है, इतना ध्यान में रखना। अब सबसे पहले मैं मेंशन करने वाली हूं कि ये जो लॉ ऑफ सेग्रीगेशन है ये क्या होता है, ठीक है। फिर हम कॉन्सेप्ट्स की तरफ चलेंगे। लॉ ऑफ सेग्रीगेशन अपनी नोटबुक पे लिख लो, जहां पर आपने सेग्रीगेशन लिखा, सेग्रीगेशन का मतलब होता है सेपरेशन। सेपरेशन का मतलब होता है अलग हो जाना, सेपरेशन मतलब अलग हो गए हैं। अब बात ये उठती है कि कौन अलग हुआ है, कौन अलग हुआ है। सेपरेशन ऑफ एलील्स, क्या अलग हुई है? एलील्स अलग हुई है। कब अलग होंगी? At the time of gamete formation. जब गैमीट बनेंगे, जब गैमीट बनेंगे उस टाइम पर एलील्स जो हैं वो अलग हो जाएंगे। इसका क्या मतलब है ये भी बता देती हूँ।
गैमीट क्या होते हैं? फर्टिलाइजेशन सुना है? फर्टिलाइजेशन, उसमें fusion of male and female gametes होते हैं, है ना। पोलन होता है, एग होता है, वो दोनों फ्यूज करते हैं, फिर एक जाइगोट बनता है। फर्टिलाइजेशन सबको पता है बचपन से। अब भाई जब वो फर्टिलाइजेशन होती है उसके लिए सबसे पहले तो गैमीट बनेंगे, है ना। अब हमने बोला कि एक जीन जो होती है उसके अंदर दो एलील्स पड़ी होती हैं, दो एलील्स, जैसे कि कैपिटल टी कैपिटल टी ये दो alleles into small T small T ये दो एलील्स, ठीक है, और इसको बनके कैपिटल टी स्मॉल टी ये दो एलील्स। हमेशा दो दो की जोड़ी में जो है ये एलील्स पड़ी होती हैं। एलील्स क्या होती हैं? जीन की ही दो फॉर्म होती हैं। जैसे इंसान की फॉर्म क्या होती है, एक इंसान अच्छा हो सकता है, इंसान बुरा हो सकता है। वैसे ही हर एक जीन के दो फॉर्म होते हैं। जैसे हाइट है वो या तो लंबी हो सकती है या तो छोटी हो सकती है, है ना। कलर अगर हम देख लें तो अगर मटर के केस में बात करें, क्योंकि मेंडल ने मटर पे काम किया था, तो फ्लावर कलर, फूल का रंग या तो पर्पल हो सकता है या तो वाइट हो सकता है। तो ये जो दो फॉर्म्स हैं, है ना, दो विपरीत लक्षण हैं, इनको कहा जाता है allele. Alternative form of gene is known as allele, ठीक है। Okay, good morning Damini, good morning Vindresh. चलो, सो, हमेशा दो दो की जोड़ी में ये एलील्स जो हैं ये पड़ी होती हैं, ठीक है। अब होता क्या है, जब गैमीट फॉर्मेशन होगा तो एक गैमीट में या तो कैपिटल टी होगा या तो स्मॉल टी होगा, दोनों एक साथ नहीं पड़े होंगे, एक एक एलील का होगा, ये हैप्लॉइड होता है एन। तो ये दोनों साथ में पड़ी होंगी, लेकिन जैसे ही गैमीट फॉर्मेशन होगा ये दोनों ऐसे ऐसे अलग हो जाएँगी, है ना, ये दोनों अलग हो जाएँगी, ऐसे सेग्रीगेट हो जाएँगी, अलग अलग हो जाएँगी, और इसे कहते हैं लॉ ऑफ सेग्रीगेशन। तो मैं आपसे पूछूँगी लॉ ऑफ सेग्रीगेशन क्या होता है? तो मैम सेग्रीगेशन मतलब सेपरेशन, सेपरेशन मतलब अलग हो जाना। कौन अलग हो रहा है? एलील्स अलग हो रही हैं। क्यों अलग हो रही हैं? क्योंकि गैमीट की जो प्योरिटी है ना उसको मेंटेन रखना है। क्या करना है? जो गैमीट है उसकी प्योरिटी को मेंटेन रखना है। इसीलिए जो ये लॉ ऑफ सेग्रीगेशन है इसे एक और नाम से जाना जाता है, और ये क्वेश्चन भी आता है। लॉ ऑफ सेग्रीगेशन को कहा जाता है also known as law of purity of gametes, law of purity of gametes. आ गया समझ में कि सबसे पहला लॉ क्या था और उसमें क्या बोला गया था? अब ये लॉ जो है वो यहीं से प्रूफ हो जाता है, इसी क्रॉस से प्रूफ हो जाता है। और ये क्रॉस कैसा है? मोनो हाइब्रिड क्रॉस है। कैसा क्रॉस है? मोनो हाइब्रिड क्रॉस है। अब क्वेश्चन ये उठता है कि मोनो हाइब्रिड क्रॉस क्या होता है? <coughs> What is mono hybrid cross? देखो इसके लिए आप लिख लो एक साइड मोनो हाइब्रिड एक तरफ लिख लो डाई हाइब्रिड, ठीक है, मोनो हाइब्रिड और डाई हाइब्रिड, दो टाइप के क्रॉसेस होते हैं ये, mono hybrid and di hybrid. क्या होता है मोनो? मोनो का मतलब होता है वन, डाई का मतलब होता है टू। एक क्या है? एक जीन पेयर है। क्या है? जीन पेयर है, दो जीन पेयर है, ठीक है, वन जीन या टू जीन। इसका मतलब क्या है, अगर हम किसी दो पेरेंट्स के बीच में क्रॉस करा रहे हैं, cross between two parents, two parents for one trait, for one character. For example capital T capital T small T small T बनता है कैपिटल टी स्मॉल टी। यहां पर सिर्फ एक करेक्टर की बात हो रही है और वो है प्लांट हाइट। वो क्या है? Plant height. तो यहां पर सिर्फ एक ट्रेट की बात हो रही है, तो इसे क्या कहेंगे हम? मोनो हाइब्रिड क्रॉस कहेंगे। क्या कहेंगे? मोनो हाइब्रिड क्रॉस कहेंगे, ठीक है। इस केस में टू जीन पेयर यानी cross between two parents, two parents के बीच में क्रॉस करेंगे फॉर टू ट्रेड्स, दो traits. For example capital R capital R capital Y capital Y into small R small R small Y small Y. यहां पर क्या है, ये राउंड है और ये येलो है, यानी राउंड क्या है, सीड का शेप, सीड का शेप, येलो क्या है, सीड का कलर। तो यहां पर दो करेक्टर्स की बात एक साथ हो रही है, capital R capital R capital Y capital Y, है ना। तो यहाँ पे शेप की भी साथ में ही बात हो रही है, कलर भी साथ में ही है, दो हो गए इसमें, तो इसे कहेंगे डाई हाइब्रिड क्रॉस, ठीक है। इतना समझ में आ गया कि भाई मोनो हाइब्रिड क्रॉस क्या होता है और डाई हाइब्रिड क्रॉस क्या होता है। तो आपने लॉ ऑफ सेग्रीगेशन, जिसको law of purity of gametes भी कहा जाता है, वहां पर आपने देखा कि भाई ये वाले से प्रूव हो जा रहा है कि ये सेग्रीगेट हो जाती है। तो अगर आपको कुछ, कोई पूछे <coughs> कि लॉ ऑफ सेग्रीगेशन कौन सा क्रॉस प्रूव करता है, तो मोनो हाइब्रिड क्रॉस से हमारा लॉ ऑफ सेग्रीगेशन प्रूफ हो जाता है। फिर ये डाई हाइब्रिड क्रॉस किसको प्रूव करेगा? लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट को। अब उसकी तरफ हम बढ़ते हैं, क्या होता है लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट। एक मिनट, आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो, ठीक है, मैं आपको एक सेकंड देती हूँ, स्क्रीनशॉट ले लो और इसको अच्छे से रिवाइज भी कर लेना, ठीक है। एक सेकंड लगता है स्क्रीनशॉट लेने के लिए, या रोक, रोक के ले लेना, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं, हमारा second law, that is law of independent assortment. अब ये वही इंडिपेंडेंस है, स्वतंत्रता वाली, ठीक है, स्वतंत्रता।
इंडिपेंडेंट से आपको याद रखना है, इंडिपेंडेंट का मतलब होता है स्वतंत्र, ठीक है। अब होता क्या था ना, जब आप छोटे-छोटे बच्चे होते थे, है ना, तब आप अकेले नहीं जा सकते थे कहीं भी कि भाई अभी चले गए दिल्ली, अभी चले गए मुंबई, अकेले नहीं जा सकते थे। आप डिपेंडेंट थे अपने पेरेंट्स पे या किसी, किसी के साथ भेजेंगे, बड़े भाई के साथ या किसी फैमिली मेंबर के साथ, आपको अकेले नहीं भेजेंगे, आप छोटे हो, है ना। लेकिन अब जब आप थोड़े इंडिपेंडेंट हो गए हो, थोड़े बड़े हो गए हो, तुम्हारे पास थोड़े बहुत स्टाइपेंड पैसे जो भी आने लगे हैं, तो अब क्या है, अब आप कहीं पर भी जा सकते हो, आप इंडिपेंडेंट हो, ठीक है। तो लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट कहता है कि अगर दो जीन्स, दो जीन्स ये और ये साथ में पड़ी होंगी, अगर ये दोनों साथ में हैं जरूर, ठीक है, लेकिन ये एक दूसरे पे डिपेंडेंट नहीं है। मान लिया ये हस्बैंड वाइफ है, ठीक है, capital R capital R capital Y capital Y, ठीक है, ये हस्बैंड है, ये वाइफ है, ठीक है, ये दोनों साथ में रह रहे हैं, लेकिन आजकल के जमाने में कोई किसी पे डिपेंडेंट नहीं है, है ना। चाहे फाइनेंशियली बात कर लेते हैं हम, है ना, या ऐसे भी बात कर लेते हैं कि हस्बैंड और वाइफ दोनों साथ में तो रहते हैं लेकिन इंडिपेंडेंट है, सब दोनों अपना अपना कमाते हैं, अपने पैरों पे खड़े हैं, मोस्ट ऑफ द पीपल। और नहीं भी कमाते तो मतलब जो हाउस वाइफ जो होती है वो सबसे बेस्ट होती है, मतलब उस, उसके ऊपर तो सारे डिपेंडेंट होते हैं, क्योंकि अगर वो काम नहीं करेगी घर का, है ना, खाना नहीं बना के देगी तो फिर तो, है ना, घर नहीं चलाएंगे वो, तो फिर तो गया काम से। तो वो सबसे मतलब हाईएस्ट वो अच्छी वाली जॉब है, है ना। तो इसमें बोला है कि दो जीन्स आपस में पड़ी जरूर होंगी लेकिन एक दूसरे से इंडिपेंडेंट होंगी। लिख लो, two genes for two different characters, two different traits या character are independent of each other, independent of each other, that is, that is they will not inherit together, they will not inherit together. अब ये चीज कैसे प्रूफ होगी कि दो जीन्स आपस में इंडिपेंडेंट है? जरूरी नहीं है कि ये, अ, दोनों साथ में रहते हैं हस्बैंड वाइफ तो ये एक दूसरे के साथ ही घूमने जाएं। हो सकता है वाइफ अपनी फ्रेंड्स के साथ ट्रिप बना ले गोवा का, अ, हस्बैंड अपने फ्रेंड्स के साथ बना ले ट्रिप। हमेशा एक दूसरे के साथ नहीं चिपके रहेंगे कि बस तू मेरे बिना कहीं नहीं जाएगी, तू मेरे बिना कहीं नहीं जाएगा। इंडिपेंडेंट है एक दूसरे से, स्वतंत्रता दी है, ठीक है। आगे समझ में। अब इसको प्रूव कैसे करेंगे, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, इसको प्रूव कैसे करेंगे वो हम देखते हैं, ठीक है।
यस, इनहेरिट का मतलब क्या होता है? देखो इनहेरिट का मतलब होता है वो प्रोसेस जहां पर करेक्टर्स ट्रांसमिट हो रहे हैं। एक तो होता है heredity. Heredity is the transmission of traits from parents to the offspring. माँ बाप से बच्चों में जो करेक्टर जाते हैं उसे कहते हैं हेरिडिटी। अब वो कैरेक्टर्स कैसे जा रहे हैं, किस तरीके से जा रहे हैं, प्रोसेस क्या है, उसे कहते हैं इनहेरिटेंस। ठीक है, तो वो एक साथ नहीं जाएंगे, इनहेरिट नहीं करेंगे। और इसको प्रूव करने के लिए हमारे पास डाई हाइब्रिड क्रॉस है, दैट इज दिस क्रॉस, ये क्रॉस है, है ना। ये है capital R capital R round, dominant है राउंड, और कैपिटल वाई कैपिटल वाई है yellow, small R small R है रिंकल्ड, ठीक है, रिसेसिव, और ये है हमारा ग्रीन, ठीक है, स्मॉल वाई स्मॉल वाई क्या है, ग्रीन, ये दोनों है। जब आप इसका एफ वन बनाओगे तो बनेगा capital R small R capital Y small Y, ये आपका एफ वन बनेगा, ठीक है। और ये, ये भी क्या होगा, राउंड येलो होगा, राउंड येलो। कैसे होगा राउंड येलो? यहां पर कॉन्सेप्ट लगेगा डोमिनेंस का। किसका कॉन्सेप्ट लगेगा? डोमिनेंस का concept. That is capital R small R में से जो कैपिटल आर है यानी जो राउंड है वो खुद को एक्सप्रेस करेगा और इस छोटे आर को एक्सप्रेस नहीं करने देगा। तो रिंकल्ड एक्सप्रेस नहीं हो पाया स्मॉल आर वाला, राउंड जो है एक्सप्रेस हो गया, है ना। तो होता है ना दो एक हो, वो होते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल मैं और मेरे डैडी हैं, अगर हम दोनों साथ में कुछ बात कर रहे हैं तो ज़्यादा एक्सप्रेस डैडी करेंगे, मैं थोड़ा ऐसे, अभी तो ठीक है हम इक्वल बातें कर लेते हैं, लेकिन बचपन में तो मुझे इतना डर लगता था कि मेरी तो जुबान ही नहीं खुलती थी डैडी के सामने, है ना। तो मैं, मैं कुछ भी अपना नहीं एक्सप्रेस कर पाती थी। डैडी बोलते थे, डैडी बोलते थे नहीं देखना टीवी तो नहीं देखना, सुबह पाँच बजे उठना है तो पाँच बजे उठना है, तो उन्हीं का प्रभाव चलता था, तो वो डोमिनेंट थे, है ना। और मैं तो बोल नहीं पाती थी, मैं नहीं उठूंगी, चपेट खाती मैं अगर ऐसे बोलती मैं नहीं उठूंगी पाँच बजे, तो लिटरली मुझे कभी कभी साढ़े चार कभी कभी पाँच बजे डैडी आते थे, दूध देकर जाते थे, और दूध में कभी कभी घी भी मिला होता था, उसी का असर है ये। तो फिर और फिर बोलते थे ना, आ, मैं क्या करती थी, बुक खोलती थी और ऐसे ऐसे लुढ़क जाती थी। डैडी ने नोटिस कर लिया, फिर बोलते थे जोर जोर से बोल, मेरे रूम तक आवाज़ आनी चाहिए, जोर जोर से बोल के पढ़ना है। फिर आज तक मुझे याद है, मतलब मैं रात को ना वो विद्यार्थी जीवन, शिक्षा का जीवन है, वो याद कर लेती थी और आंखें बंद करके जोर जोर से चिल्ला के बोलती थी कि डैडी की आवाज़ आए और मेरी आंखों को भी आराम मिल जाए। तो डैडी की भी इच्छा पूरी, मेरी भी। आज डैडी को पता चल रहा होगा कि ऐसा करती हूँ, अगर गलती से ये देखा तो। सो, आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो यहां पर भी येलो जो है उसने एक्सप्रेस किया कैपिटल वाई ने, और स्मॉल वाई ने ग्रीन ने एक्सप्रेस नहीं किया। तो यहां पर राउंड येलो आ गया आपका फिनोटाइप। क्लियर हो गया। अब उस लॉ को प्रूव करने के लिए कि भाई ये हमेशा एक साथ इनहेरिट नहीं करेंगे, हमें बनाना है पन्नेट स्क्वायर। क्या बनाना है? Punnett square.
पन्नेट स्क्वायर बनाने के लिए हम क्या करते हैं, सेल्फिंग करते हैं। पन्नेट स्क्वायर क्या होता है, देखो capital R small R capital Y small Y. हमने बोला हमें इसकी सेल्फिंग करनी है। सेल्फिंग का मतलब है कि कैपिटल आर स्मॉल आर को कैपिटल वाई स्मॉल वाई से ही क्रॉस कराना है और उसके बाद हमारा यहाँ पे एक स्क्वायर बनेगा इस तरीके से, और इस स्क्वायर को बोलते हैं Punnett square. Punnett square, clear? Punnett square है ये, पन्नेट ने दिया था, एक साइंटिस्ट का नाम था, उसके नाम पे पड़ गया, और ये स्क्वायर है तो स्क्वायर। अब आपको क्या करना है, सबकी सबके साथ दोस्ती करानी है। क्या करोगे, सबसे पहले कैपिटल आर कैपिटल वाई के साथ दोस्ती करेगा, लिख दो capital R capital Y, clear हो गया। उसके बाद कैपिटल आर स्मॉल वाई से दोस्ती करेगा, लिख लो कैपिटल आर स्मॉल वाई। उसके बाद स्मॉल आर कैपिटल वाई से दोस्ती करेगा, स्मॉल आर कैपिटल वाई, और स्मॉल आर स्मॉल वाई से दोस्ती करेगा, that is small R small Y. ठीक है, सेम चीज यहां पे भी लिख दो, capital R capital Y, capital R small Y, small R capital Y and small R small Y. ये आपका स्क्वायर बन चुका है एक, ठीक है। अब इसको आप इंटू करोगे, कैपिटल आर कैपिटल आर, इसको इससे करोगे ना, capital Y capital Y, then capital R capital R capital Y small Y. यहां पर इसको इससे करोगे तो capital R capital R capital Y small Y, इसको इससे करोगे तो capital R capital R small Y small Y. अब इसका फिनोटाइप हम बनाते हैं, चलो कैपिटल आर कैप, मम्मा सॉरी ये क्या हो गया, अच्छा ये है, हाँ हाँ, capital R capital R round, ये वाला capital R capital R round, capital Y capital Y yellow, ये कैपिटल वाई स्मॉल वाई भी येलो, ठीक है। अब यहां पर भी राउंड येलो, राउंड और येलो, लेकिन ये क्या बनेगा बताओ, capital R capital R small Y small Y क्या बनेगा बताओ, बताओ बताओ जल्दी से, तब तक मैं बाकी आपके लिए बना देती हूँ। समझ लेना इसको कैसे बनाया मैंने अच्छे से, बताएगा कोई? कैपिटल आर कैपिटल आर और स्मॉल वाई स्मॉल वाई, तो capital R capital R round था, small Y small Y green था, ठीक है, हेंस प्रूव्ड। हाँ व्हाइट या ग्रीन, वेरी नाइस दामिनी।
हेंस प्रूव्ड कि हमेशा राउंड येलो के साथ ही नहीं चिपका रहेगा, राउंड ग्रीन के साथ भी जा सकता है, ठीक है। यहां पर अगर आप देखेंगे फिर से राउंड ग्रीन बनेगा। अगर यहां पर देखोगे स्मॉल आर स्मॉल आर, ये ये और ये small R small R small R capital Y capital Y, यहां पर रिंकल्ड येलो बनेगा, रिंकल्ड येलो। तो जब आप इस सारे पनेट स्क्वायर को भरोगे आपको पता चलेगा कि हमेशा राउंड येलो या रिंकल्ड ग्रीन ही नहीं है, रिंकल्ड येलो भी है, राउंड येलो भी है, राउंड ग्रीन भी है, रिंकल्ड ग्रीन भी है, मतलब बहुत सारे कॉम्बिनेशन बन सकते हैं in the ratio of nine ratio three ratio three ratio one, जिसमें से वन है रिंकल्ड ग्रीन, नाइन है राउंड येलो और बाकी तीन तीन है आपके ये wrinkled yellow and round green, ठीक है। तो ये पन्नेट स्क्वायर आपको कंप्लीट कर लेना है और इसी के साथ हमारी क्लास का टाइम भी हो चुका है, तो दैट्स इट। इसके अलावा आपको ऐसे ही cwc का बैच चाहिए जहां पर अलग-अलग फैकल्टीज हम पढ़ाते हैं, अच्छे से सारा सिलेबस कवर होता है, तो आप गूगल पे जा सकते हैं। गूगल पे जाके आपको लिखना है adda247, पहला लिंक ओपन करना है adda247 का। इस तरीके से आपकी ये साइट ओपन हो जाएगी। साइट ओपन होने के बाद आपको कहाँ पर जाना है, ऑल कोर्सेज पे जाना है। ऑल कोर्सेज पे जाने के बाद गवर्नमेंट जॉब एग्जाम्स में यहाँ पे आपको बहुत कुछ दिखेगा, रेलवेज, टीचिंग, आपको एग्रीकल्चर सेलेक्ट कर लेना है। जैसे ही आप एग्रीकल्चर सेलेक्ट करते हो, ये सारे बैचेस हैं हमारे एएफओ का, इफको का, और ये रहा आपका Central Warehousing Corporation. तो जो भी cwc के लिए प्रिपेयर कर रहा है और हमारे साथ करना चाहता है प्रिपेयर, वो अभी अभी बैच शुरू हुआ है, ये रहा आपका बैच और इस वक्त 80% ऑफ पे आपको ये बैच मिलेगा, ठीक है। बाई चांस अगर आपको बैच नहीं लेना है तो आप नीचे नीचे जाएंगे तो यहाँ पर आपको सीरीज भी मिलेगी, 50 से ज्यादा टोटल टेस्ट मिलेंगे। उससे नीचे जाओगे तो यहाँ पर आपको ई बुक मिल जाएगी cwc के लिए, ठीक है। अब इसको आप क्लिक करोगे, ये बैच है, जैसे ही आप क्लिक करोगे सारी इंफॉर्मेशन यहाँ पर है। 21 नवंबर से ये बैच जो है शुरू हुआ था, मतलब कल एक ही क्लास हुई है अभी। अब क्लिक करना है बाय नाउ पे, कूपन कोड यूज कर सकते हो Y seven eight one A. जैसे ही इसको अप्लाई करते हो ये 2599 में आपको मिल जाएगा, ठीक है। और इसी के साथ आपको टेस्ट सीरीज और ई बुक फ्री मिलेगी इस बैच में। अगर अलग से लेनी है तो आपको जो डिस्काउंट कोड है, ये तो मुझे दिख नहीं रहा, हाँ ये रहा, रुको, हम्म, अगर आपको ना सीरीज लेनी है या ई बुक लेनी है जो मैंने आपको दिखाया, तो उसके लिए डिस्काउंट के लिए आप Y seven eight one S use कर सकते हो, और अगर बैच लेना है तो Y seven eight one A use कर सकते हो 80% डिस्काउंट के लिए। और इस बैच की वैलिडिटी 2 साल की रहेगी, ठीक है। Okay, which day of the week, जो आज दिन है, आज क्या है, वेडनेसडे, वेडनेसडे को होती है cwc की मेरी classes. Okay, bye bye, take care, stay safe and have a nice day.